हम आज सभी को शुक्रवार व्रत कथा सुनाते हैं संतोशी मा के श्री चरणों में शीष जुकाते हैं संतोशी मा के शीजर्यों में शीष जुकाते हैं जै जै संतोशी मा हम पर किरपा बरसा छे कमाते एक निकम मा घूमता था दिन रात सुन्दर भोजन छे पुत्रों को रोज ही बुडिया बनाती सबसे छोटे निकम में पुत्र को जुठन रोज खिलाती छोटे पुत्र के दुलहन ने सब हाल पती को बताया सुनकर पत्नी की बातों को पुत्र बड़ा गुसाया जूठ बोलती हो तुम ऐसा मा नहीं कर सकती पत्नी बोली पती देव मैं जूठ न बोला करती बोला पती सही बात का आज ही पता लगाते है संतो शीमा के श्री चरणों में शीष जुकाते है जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसा जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसा छोटे पुत्र ने सोचा बात का रहू मैं पता लगाके चादर ओढर सोई घर में पुत्र सोय है जाके छे को खिलाया बुढियाने सुन्दर पकवान बनाके ठाली में जूठन परोस बोली भोजन कर आके छोटा बोला मा जूठन मैं अब नहीं खाऊंगा जाऊंगा घर छोड के मैं परदेश कमाऊंगा छोटा पुत्र पतनी से बोला सही है तेरी बात जाता हूँ परदेश कमाने काम करो दिन रात जो महनत करते हैं जग में नाम कमाते हैं संतो शीमा के श्री चरणों में शीष जुखाते हैं जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसां जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसां छोटा पुत्र जब पहुचा शहर में साहुकार के पास साहुकार बोला पेटा लगते हो बड़े उदास ढूंड रहे हो काम तो तुम रह जाओ मेरे पास सेठ के पास में हीरे का वो करने लगा है काम लड़के के आते ही सेठ के घर हुई खुशियों की भरमार दिन तूनी और रात जोगनी बढ़ने लगा व्यापार दूजी और लड़के की पतनी जंगल है जाती दिन भर काट के लकडी रात में घर वापस आती राह देख रही पती देवना वापस आते हैं संतो शीमा के श्री चरणों में शीष जुकाते हैं जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसाँ नारियल के खोपडी में पानी बुढिया उसे पिलाती आटे की भूसी की रोटी उसको रोज खिलाती लकडी का वो जाली एक दिन मंदिर वो आई संतो शीमा का व्रत करते स्त्रियों को पाई एक औरत से पूछा इस व्रत से क्या फल मिलता है औरत बोली विनमा के एक पत्ता भी नहिलता है व्रत करने से धन धने पर देसी पती आए जो भी हो तेरी मनों का मना निश्चित पूण हो जाए व्रत करने की विधी भी उसको वो बतलाते है संतो शीमा के श्री चरणों में शीष जुकाते हैं जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसा जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसा साहुकार के पास में रहके लड़का हुआ धनवान साहुकार की नजर में उसका बढ़ा मान सम्मान एक दिन संतो शीमा उसके सपने में आई उसकी औरत की दुख भरी बाते उसे बतलाई साहुकार से छुटी ले जब घर पे वो आया रोटी के आटे की भूसी खाते पत्नी को पाया पत्नी ने सारी बाते अपने पती को बतलाई दोनोंने मा की पूझा की थाले सजाई व्रत उद्यापन पे लड़कों को घर में खिलाते हैं संतो शीमा केशी चरणों में शीष जुकाते हैं जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसा बड़ी जिठानी का लड़का भी था भोजन पर आया व्रत का भोजन करके खटी वस्तू को खाया होते ही व्रत भंग विपत्ती भारी है आई संतो शीमा क्रोधित हो गई क्रोध को दिखलाई पकड लिए राजा के सैनिक लड़का घबराया राजा बोला कहां से इतना धन तुमने पाया लड़के के पतनी संतो शीमा के बंदिर आई मा से बोली गलती मेरी माप करो मेरी माई संतो शीमा के सपने राजा को आते है संतो शीमा के सपने राजा को आते है संतो शीमा के श्री चरणों में शीष जुकाते है जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसाँ सपने मेरा जासे बोली लड़का है निर्दो शहर से धन को कमा के लाया इसका नहीं है दोश छोड़ दिया राजा ने लड़का फिर वो घर आया धूमधाम से माता का व्रत घर में करवाया रहने को परिवार के संग में सुंदर महल बनाया संतो शीमा की क्रिपा से सब कुछ है पाया बड़े भाई और भाभी उन दोनों की शरण में आये अपनी करनी फर बुढ़िया संग बहुत वो पच्छताए पती पतनी अपने परिवार को गले लगाते है संतो शीमा की किरपा से सारे सुख पाते है जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसा जै जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसा जै संतो शीमा हम पर किरपा बरसा